मुझे साधी करोगे कंटेस्टेंट रोहन प्रेट सिंग के साथ साधी की अफवाहों पर नेहा की एक्स बॉयफ्रेंड हिमांच कोहली ने अपनी परतिकिरिया दी है बदा दे कि इस तरह की ख़बरे शोमवार को सोशल मेडिया पर खोब वायरल होई थी कि नेहा और रोहन प्रेट जल्द ही शाधी के बंधन में बदने जा रहे हैं ना तो नेहा ककर और ना ही रोहन प्रेट ने इन ख़बरों की पूष्टी के थी इस साधी के बारे में कहा जा रहा था कि 24 अक्टूबर को 2020 यानि कि 2020 में दिल्ली में दोनों म्यूजिसियन जो है ये साध फिरे लेंगे अभी टायम्स के साथ खास बादसीत में हमान्स ने बताया कि अगर नेहा वाकई शाधी कर रही है तो उन्हें बहुत खुशी है कि वो मुबान कर रही है उन्होंने कहा कि सभी को जिन्दगी में आगे बढ़ना चाहिए उन्होंने कहा देखी अगर नेहा सचमुच शादी कर रही है तो मैं उनके लिए खुश हूँ वो अपने जिन्दगी में आगे बढ़ रही है उनकी जिन्दगी में कोई है और ये देखकर काफी अच्छा लगता है कि आहमान्ष को उनकी लव स्टोरी के बारे में पता है इस सवाल के बारे में उन्होंने कहा नहीं बिल्कुल नहीं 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 पता कि नहीं इस तरह की घटिया पबलिसिटी वाले तरकीबों का शिकार खुद क्यूं होने देखी साथ ही वो इस बात को लेकर भी नहीं कुछ समझा पा रही है कि मेडिय क्यों बार-बार इस तरह की खबरों पर यकीन कर लेता है बदा दी कि निहा ककर और हिमान स्कॉली ने चार साल तक रिलेशन्सीप में रहने के बाद साल 2018 में ब्रेक अप कर लिया था इसके बाद निहा ने कहा मैं अभी बस इतना ही कह सकती हूँ कि सिंगल होना मेरी जिंदगी का सबसे खूपशूरत एहशास है निहा ने कहा रिलेशन्सीप में रहते हुए ना तो मैं अपने परिवार को वक्त दे पा रही थी और ना ही अपने दोश्तों को अब तक मैं अपनी पूरी उर्जा और वक्त उस इंचान पर खर्श कर रही थी जो इसे डिजर्व नहीं करता है निजरूम से निजलाइख करे पोड़ निजरूम से निजलाइख करे पोड़